नमस्कर आपके स्वागत दिन दाज्टामा डिए पे मैं पूनम आपके साथ गोविन्दा ने अपने करियर में कई जबदस फिल्में दी अपनी डैबी फिल्म के बाद उन्होंने एक साथ 70 फिल्में साइन कर ली थी पीते दिनों गोविंदा उनके भाई किर्ती कुमार का पुराना इंटर्विवू चचा में रहा जिसमें अक्टर ने अपने करियर शुराती दिनों को याद किया विने पाटक के चेट शो हर घर कुछ कहता है मैं गोविन्दा ने बताया था कि करियर के शुरुआत में उनके पास इतने ज़ादा पैसे आ गए थे कि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उनने कहां खरच करें उस दूरान गोविन्दा ने सोचा था कि वो इन पैसों से सो रिक्षे खरिद लेंगे किर्थी कुमान ने बताया था कि समय के साथ वो गोविंदा के सेकेटरी बन गए और उन्हें कई फिल्म एक साथ साइन करवा दी क्योंकि वो जल्द से जल्द पारिवारी गरीवी से बरना चाहते थे किर्थी ने उस दोर को याद करते वे बताया था कि एक दिन गोविंदा ने अपने सारे पैसे और बैंक डिटेल इखटा किये और वो ये पता लगा नहीं कोशिश करने लगी कि आखर इन पैसों को कहां खर्च किया जाए किर्टी ने आगे बताया था कि उस वक्त कोविंदा ने उन्हें सुजावत दिया कि उन्हें 100 आटो रिक्षा या 100 ट्रक खरिद लेने चाहिए जिस पर किर्टी ने उन्हें समझाया कि उस तरह के बिजिनस के लिए नहीं बने है बात में जब कोविंदा स्टार बन गए तो उन्हें 100 ट्रक खरिदने का आइडिया दिया था लेकिन किर्टी ने इसे इंकार कर दिया पुरानी यादों पर हस्तेवे कोविंदा ने कहा उनके भाई किर्टी हमेशा उनके आइडियास पर ऐसा ही रियक्षन देते थे इसे के साथ मने ने राज्रामा टीवी के साथ धन्यवाद